Hi friends, welcome to our channel super trader Lakshya. यहाँ पे एक शॉर्ट वीडियो बनाना चाहता हूँ FII data किस तरीके से FII ने प्लान कर रखा है कल के लिए और अगले कुछ दिनों के लिए आपको क्या ध्यान रखना चाहिए, कौन से levels इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करूंगा यहाँ पे कि अगर मार्केट फ्लैट खुलता है तो हमें क्या करना है। फ्लैट खुलता है तो हमें कुछ भी नहीं करना है, हमें वेट करना है कि मार्केट यहाँ से कम से कम निफ्टी में 50-60 पॉइंट का गैप अप दे मिनिमम, या फिर 100 पॉइंट 120 पॉइंट का दे दे तो बहुत अच्छा है। अगर बैंक निफ्टी 300 350 पॉइंट का गैप अप दे दे तो बहुत अच्छा है, क्योंकि ये दोनों सिनेरियो में आप शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हो। अगर फ्लैट खुला तो फिर वही है, गिरेगा, फिर उसके बाद एक बार ऊपर जाएगा और फिर फाइनली गिरेगा। तो मेरा मानना है कि best case scenario for bears है गैप अप। फ्लैट अगर खुलता है तो हो सकता है पहले ये ऊपर जाए, क्योंकि FII की जो पोजीशन है वो बुलिश है, रिटेलर की पोजीशन भी बुलिश है। तो FII अगर बियर होना चाहेंगे तो पहले वो उठाएंगे, अपनी बुलिश पोजीशन क्लोज करेंगे। रिटेलर जो है वो सोचेगा अब तो ऊपर ही जाने वाला है, वो अपनी बुलिश पोजीशन में और पैसे लगाएगा और वहां से रिटेलर को फंसाने के लिए ये पूरा का पूरा मार्केट नीचे लेके आएंगे, जो पॉसिबिलिटी मुझे लग रही है। और क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं, क्योंकि रिटेलर्स बुलिश है, साथ ही साथ आपका जो प्रो है वो हेविली बियरिश है। तो अगर आप देखो तो ये जो ओवरऑल सिनेरियो लग रहा है, थोड़ा सा उठाओ, FII को निकलने का मौका दो, उसके बाद पूरा का पूरा पटक दो, रिटेलर बुल की तरफ देखता रह जाएगा। ये एक सिनेरियो बन रहा है। अगर पहले ही गिर गया 200-300 पॉइंट बैंक निफ्टी में और निफ्टी में 100 पॉइंट, तो फिर मेरे हिसाब से बहुत अच्छा रिस्क रिवॉर्ड नहीं रहेगा कि हम उसके बाद शॉर्ट करें। शॉर्ट सिर्फ एक सिनेरियो में कर सकते हैं जब हमको एक गैप अप मिले या खुलने के बाद हम थोड़ा सा ऊपर जाएं, और ऊपर जाने में सिक्सटी टू हंड्रेड पॉइंट निफ्टी और 200 से 350 point bank Nifty is the perfect level. ये मेरा पहली चीज है। उसके अलावा बात करूंगा यहाँ पे कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो पॉलिटिकली मार्केट को थोड़ा सा डैमेज कर सकती हैं, अफेक्ट कर सकती हैं। एसबीआई का इलेक्टोरल बॉन्ड वाला केस है, इलेक्शन कमिश्नर ने रिजाइन किया है, उसको लेके क्या इंपैक्ट होता है, क्योंकि देखिए इलेक्शन का हीट जो होता है आपको पता है, सरकार बदल सकती है, बनी रह सकती है, तो दोनों सिनेरियोज को मार्केट नापना तौलना जारी रखेगा अगले 1 से 2 महीने। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी कोई ऐसा न्यूज आए जो मार्केट को इंपैक्ट कर सकता है तो आप थोड़ा सा दूर रहो। एक और चीज कहूंगा, अगले 2 महीने के लिए कैपिटल अपना जो भी है, अगर आप प्रॉफिटेबल रहे हो सो फार, देखो जो लॉस में है उसको मैं समझाऊंगा वो नहीं सुनेगा, लेकिन जो profit में है उसको इसलिए क्योंकि profit को बचा के रख सके, profit का जो भी profit है आपका उसका 20 से 30% का हिस्सा जो है उससे ट्रेड करो अगले 2 महीने। अगर आप सही हो तो बना ही लोगे पैसे, गलत हुए तो कम से कम पछतावा तो नहीं होगा, जेब से तो पैसा नहीं जाएगा, और ये फाइनेंशियल ईयर यहाँ से फ्लिप भी होगा। तो इसलिए ऐसा ना हो कि ये पूरा साल अच्छा रहा हो और जैसे ही अगला साल आए तो आप लॉस में जाने लगो। तो इसलिए अगले 2 महीने के लिए अपना एक रूल बनाओ और उस हिसाब से ट्रेड करो। यहाँ पे मिड कैप में आपको पोर्टफोलियोज में काफी सतर्क रहने की जरूरत है। मैंने ऑलरेडी कह दिया है, यहाँ से एवरेज 6 टू 8% और बड़े लेवल पे 18-19% तक का फॉल मुझे दिख रहा है अगर कोई भी नेगेटिव न्यूज आई। अगर नेगेटिव न्यूज नहीं भी आई, profit बुकिंग भी आई, तो 6 टू 8% का फॉल मिड कैप इंडेक्स में दिख सकता है। तो स्टॉक आपका 15 टू 20% के क्रैक दे सकते हैं। तो वहाँ पे क्या कर सकते हो अगर आप बहुत profit में हो तो कुछ profit ले लो, क्योंकि अगर नीचे गया तो क्या आपके पास पैसे हैं एवरेज करने के, नहीं है तो कोई फिर आपको बड़ी तकलीफ होने वाली है, अगर है तो फिर कोई बात नहीं है। इसके अलावा बैंकों में बात करूं तो यहाँ पे जो सबसे स्ट्रांग बैंक दिख रहा है जो कम गिर सकता है वो एच डी एफ सी है, क्योंकि ऑलरेडी गिर चुका है। लेकिन वो बैंक जो यहाँ से ज्यादा गिर सकता है वो आई सी आई सी आई बैंक हो सकता है। यहाँ पे आपको एस बी आई काफी कुछ उठ चुका है, एक्सिस बैंक ऑलरेडी पलटी मार रहा है, कोटक बैंक ऑलरेडी पलटी मारने जैसा लग रहा है, और इंडसइंड बैंक ये वही बैंक है जिसने पिछले महीने काफी बुरी तरीके से एक शार्प फॉल दिया था। उसके बाद हमने देखा कि इसने ट्रिपल बॉटम बनाया। मैंने वहां पे बात भी की थी कि बहुत अच्छा स्ट्रक्चर है यहाँ से बाउंस आने का, आप देख सकते हो ऑलरेडी ये हंड्रेड से ज्यादा रुपीस का बाउंस दे चुका है। लेकिन जहां पे अभी हम हैं वहां से वापस से हम पलटी मार के नीचे आ सकते हैं क्योंकि ये रेजिस्टेंस एरिया है। तो ये हो गया आपका बैंकों में। उसके अलावा अगर बात करूं तो आईटी बहुत ज़्यादा गिरने जैसा नहीं लग रहा है। यहाँ पे टीसीएस का जो स्ट्रक्चर है वो अभी भी स्ट्रांग है, कंसोलिडेशन में चल रहा है करीब चार हज़ार, फोर थाउजेंड और फोर्टी टू हंड्रेड के बीच में। तो फोर्टी टू हंड्रेड पे सेलिंग आती है, चार हज़ार थर्टी नाइन, थर्टी नाइन एटी पे बाइंग आती है, तो ये एक रेंज में चल रहा है। यहाँ पे एक और जो स्टॉक है जिसकी बात मैं करूंगा जो इंपैक्टेड हो सकता है क्योंकि इसकी जो इसके रिजल्ट से बहुत अच्छे नहीं थे, इसका पी फिफ्टी फाइव चल रहा है अनबिलीवेबली। मुझे लगता है एल एन टी जो है इसको नजर रखनी चाहिए, डबल टॉप हो सकता है यहाँ पे बनाए थर्टी सेवन फिफ्टी के आसपास। यहाँ से अगर वापस से पलटा तो ये थर्टी फोर फिफ्टी तक जा सकता है। तो अगर एल एन टी थर्टी सिक्स फोर्टी के नीचे जाने लगे तो समझ जाना आप रिवर्सल शुरू हो चुका है, फिलहाल इसको खेलकूद करने दो। तो ये कुछ स्टॉक्स के levels मैंने बता दिए किस तरीके से आप माइंडसेट बना सकते हो इसमें। तो फिलहाल काफ़ी नज़र रखनी पड़ेगी कि सुप्रीम कोर्ट का क्या होता है मंडे को, और उस पर बहुत कुछ डिपेंड करेगा। एसबीआई पे नज़र रहेगी क्योंकि कंटेम्प्ट पिटिशन है और इसमें अगर एसबीआई के हो सकता है कि जो चेयरमैन है उसको झाड़ा जाए, उसको हटा ना दें कहीं, कोई एक ऐसी कमेटी बना दें कि अगले तीन दिन में हमें डेटा चाहिए या एक हफ्ते में, तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। तो यहाँ पे थोड़ा नज़र रखिएगा। तो फिलहाल ये मेरा व्यू है मार्केट में। FII data मैंने कहा लास्ट टाइम मैंने ओपन नहीं किया था। उसके अलावा जो यूएस मार्केट है उसने क्लोजिंग तो ग्रीन में दी थी, ओपनिंग तो ग्रीन में की थी, लेकिन क्लोजिंग काफ़ी डीप रेड में की है। तो ये दिखाता है कि बाउंस पे वहां भी सेलिंग आ रही है। और वही स्टॉक जो मैंने पिछले वीडियो में बताए थे आपके एनवीडिया और ये जो चिप स्टॉक्स हैं वो उन्होंने ही गिव अप किया है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जानना कि रिवर्सल भी वहीं आ रहा है जहां पे सबसे ज़्यादा बाइंग हुई थी। और यही साइन होता है कि जब लीडर ही आपका पलटने लगे, that is probably a top formation sign. ठीक है, तो आई होप वीडियो अच्छा लगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब। वीडियो के पिन कमेंट को चेक कर लीजिएगा, हमारे ऑफिशियल फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक है, हमारे स्कैल्पिंग और स्विंग कोर्स का भी लिंक है, और हमारे A to Z प्रोग्राम का लिंक है जहां पे हम सेंटिमेंट्स, FII data regular लोगों को, अपने स्टूडेंट्स को बताते रहते हैं क्या माइंडसेट रखें, कैसे ट्रेड लें, क्या करें क्या ना करें। तो वो आप A to Z प्रोग्राम में अगर आप नए हैं और अगर आप एक्सपीरियंस्ड हैं, काफ़ी टाइम है, तो आप स्कैल्पिंग का कोर्स भी कर सकते हैं। लेकिन जो व्यूज़ हैं वो सिर्फ A to Z प्रोग्राम में ही हम देते रहते हैं अपने स्टूडेंट्स को, ताकि वो बेटर डिसीजन ले सकें, दिमाग अपना सही कर सकें, लालच ना करें, डर कम लगे, ये सब चीज़ें। तो आई होप वीडियो अच्छा लगा। Thank you very much, see you soon.